है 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 अगल यह आए हो मिस पर पे के 20 बूख करने हैं और जो यह रहा हमारा का स्ट्रोड और आज दूपर लाउंच वेंच को गया है तो शाओ वी ने आज कमाल कर दिया है Redmi के new phones launch करके तो उसका मैं करूँगा hands-on booking मैंने करा ली है K20 की भी, K20 Pro की भी तो hopefully next week तक मैं को मिल जाएंगे जब आएंगे साथ ही unboxing आईगी तो आज मैं complete hands-on करूँगा मैं store में हूँ तो अनोंने मुझे box भी दिया है, phone भी दिया है तो पूरे दिल से इसकी hands-on करेंगे तो यह है इसका box Redmi K20 6GB 128GB storage वाला variant, black color का box है यह मेरा build जो मैंने book करा है 21,000 पे का मुझे cost हुआ मैंने यही variant book करा है और blue color लिया है क्यों मेरा K20 Pro red color में आ रहा है तो बहुत ही बढ़िया और premium look का यह phone है triple camera है, flash case star अब देख सकते है 6.39 inch की screen है और display looks बहुत ही बढ़िया लग़ी जैसे अब देख सकते है right side पे आपको volume की और red color का power on button bottom में speaker, mic type-c charging port और same tray same tray मैं आपको आगे दिखाऊंगा left side पे आपको एक antenna ray मिलेगी और जादा कुछ नहीं top पे 3.5 audio jack plus montrise pop-up camera plus noise cancellation यह बढ़िया चीज भी है 3.5 audio jack 21,000 के phone में बहुत बढ़िया है simply देखते है अब तो यह phone में micro SD card support नहीं करता सिर्फ दो nano sim ही आएंगे तो तीन variant है इस phone के 6GB, 4GB, 64GB, 6GB, 125GB और 6GB, 255GB तो मैंने लिए आए 6GB, 128GB variant तो 20,000 से शुरू होते हैं तो मुझे यह 21,000 का cost हुआ है अगर अब यह मेरा piece नहीं है किसी और demo piece है तो Redmi by Xiaomi powered by Android तो यह इस phone में in display fingerprint lock है तो जो मैंने वीडियो में नहीं दिखाया मुझे याद नहीं हाए वहाँ पस टोर पे तो बागी कुछ काफी अच्छा देखेंगे फुल डिस्प्ले है आप देख सकते हैं मुझे बहुत बढ़िया लगती है फुल डिस्प्ले ओपो बीओ रियल्मी इन सब में आगी थी वस एक हमारा Xiaomi रह गया था मैं उसने कमाल कर दी है इस प्राइज में यह चीज़ लाके तो देखते हैं स्पेसिफिकेशन फोन की तो Android 9 के साथ यह फोन आता है Android 5 MIUI 10.3.5 लेटिस्ट है Snapdragon 730, 8HM का चिपसेट Octa 4 2.2 GHz अद्वीनो 618 तो बहुत ही बढ़िया फीचर हैं 20,000 के फोन में तो देखते हैं इस फोन का टेस्ट करते हैं डिस्प्ले है AMOLED 1060 x 2340 स्क्रीन रेजोलुशन 19.5 x 9 स्क्रीन रेशो डिस्प्ले क्वालिटी बहुत ज़्या बढ़िया लग रही है आप देख सकते हैं कलर कितने ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं रियली शाओमी ने कमाल कर दी है यह फोन लाके इंडिया में मोस्ट प्रॉब्ली जून कह रहे हैं मगर मेरे हिसाब से जुलाई तक आएगा बाकी देखते हैं जल्दी से जल्दी आना चाहिए क्योंकि यह एक मिड रेंज फोन है 20,000 का जो काफी लोगों की बहुत रिक्वाइडमेंट पूरी कर देगा बैट्री 4000 मेंच की है तो देखे कितना बढ़िया फोन लांच के है कलर्स देखे कितनी बढ़िया लग रही है फुल डिस्प्ले है चेन भी काफी चोटा लगा मुझे इसका तो मुझे फोन बहुत जाला पसंद आया तो जब यह फोन आया तो शायद मैं इसका गिब वे रखूं अगर जब तक मेरा फोन नहीं आता तब तक आप वेट कीजिए तो स्कोर आया है 2,17,617 तो काफी बढ़िया स्कोर है मेरा Mi 9 SE का 1,70,000 के बाद स्कोर था अगर आप वीडियो देखते हो कितनी बढ़िया लगती है मुझे यह OPPO, Find X, OPPO, Reno मैं बहुत बढ़िया लगे थी चीज़ और अब Xiaomi लिया तो यह तो कमाल कर दी Xiaomi Mi 3 भी आया था मगर यह बढ़िया लगा पॉप-उप-प-प-प-चैनिकल तो ट्राय करते है चोटा सा गेमप्ले पबजी का काफिलों को आता है कि पबजी गेमप्ले ज़रू टाला करो अन्बॉक्सिंग में या हैंड्स-उन में तो हम इसमें HDR में नहीं खेल पाएंगे सिर्फ एस्टीम में खेल पाएंगे तो Snapdragon 730 सपोर्ट नहीं करता सब्सक्राइब तो मैंने चोटा सा मैस लगा है वैसे मैं स्टोर पर था मुझे था शायद वो मुझे इतने लंबे टाइम के लिए फोन नहीं देंगे मगर वह भई बड़े कुछ थे मेरे से क्योंकि मैंने उसके हर फोन लिया है शामी के लांच टेट पर तो यह हम लैंड हो रहे हैं बहुत मुझे जा रही है अभी तक और मुझे बढ़िया लग रहा है यह फोन तो मेरे पास मेरे ट्रीगर नहीं है तो मैं इतना बढ़िया परफॉर्म नहीं कर पाऊंगा मगर आप फोन की परफॉर्मेंस देखें कितनी बड़िया होती है तो यह 8 मिनिट का चोड़ा सा मैच लगाया है मैंने तो यहां हमें एक शॉटगन मिल चुकी है और यह बंदा हमारे तरफ आ रहा है 10.39 जो जांता बड़ी स्क्रीन नहीं है तो जिन लोगों को ज्यांता बड़ी स्क्रीन नहीं पसंद उनके लिए फोन बहुत भाए आया है यहां मिली हमारी पहली किल तो यह शॉटगन से बड़िया नहीं कहलता मगर चलो गेम प्लेइक है तो फोन बहुत स्मूज चल रहा है बाकि जब मेरा पास फोन आएगा मैं complete gameplay करूंगा लंबा साइस का और तब देखेंगे कितना बढ़िया फोन की performance होती है इस फोन में charger मिलेगा आपको 18 watt का और 4000 mh की battery है जो बढ़िया लगी मुझे जो के 20 प्रो है उसमें आपको चार्जर 23 watt का मिलेगा जो मी 9 में है प्राइस बहुत ही बढ़िया है इस फोन की तो हमें दो किल मिल चुके हैं और दो शॉटकंस मिल चुकी है एक और बंदा आया है वा बच गया तो एक तीसरी किल तो अगर आप इस फोन के बारे में कुछ जानना बाकि मेरे पास ये फोन स्टोर वाले कह रहे थे हफसे से पहले आ जाएगा जब जब रिलिवरी हुई तो यहां मैं हुआ शहीद और गेम प्लेग खत्ब प्रिफॉर्मेंस बहुत बढ़िया थी लाट फ्री चला मैच तो अब देखते हैं इसका कैमरा तो 48 मेंगा पिक्सल तो वीडियो में आपको में लेगा टाइम लाप्स और अप अल्ट्रा इस्टी 4K 30fps पे रिकॉर्ड कर सकते हैं वीडियो स्लो मोशन में आपको 960fps 120fps 240fps और शॉर्ट वीडियो तो 2x का आपको 2x optical zoom की भी option मिलेगी आपको इस फोन में तो कुछ क्लिक्स ली थी मैंने स्टोर पर ही क्योंकि काफी लोगों का कमेंट आता है कि आप क्लिक्स ज़रूर डाले करें जब आप हैंड़् या अनबॉक्सिंग करते हैं तो कलर्स बहुत बढ़ी आए हैं पिक्छर बहुत बढ़ी आई हैं तो मैंने सारी पिक्छर 48 में triple camera के थूरूल यह है normal camera के थूरूल नहीं क्योंकि मुझे बहुत बढ़िया लगा है इसके pictures बाकी जब मेरे पास से मेरा phone आ जाएगा तो मैं comparison करूँगा 15-20,000 के phone range में और देखेंगे इसका camera कितना बढ़िया है और कितनी तक्तर देता है बाकी companies के phones को तो आज की pictures में आप देख सकते clarity बहुत साधा बढ़िया है मुझे phone का camera बहुत पसंद आया बाकी जब हाथ में असली phone तब देखेंगे तो अगर आप कुछ जानना चाते हैं इसके phone के बारे में आप मुझे comment box में जरूर पताईए मैं कोशिश करूँगा उसका जवाब जल्दी से जल्दी देने के लिए अब बात करते हैं इसके front camera की तो monitorized pop-up camera दिया है पहली बार Xiaomi ने जो मिलेगा आपको 20 megapixel का f2.2 aperture तो इसके pop-up camera में खासियत है जब यह on होता है तो sides पे light चलती है blue color की जो बहुत प्यारी लगई है realme X और Oppo K3 या vivo S1 किसी में नहीं मिलेगी आपको यह सिर्फ Redmi के through मिलेगी तो यह आप मुझे देख सकते हैं किसी की video copy नहीं की मेरी ही video है तो front camera से हम record कर पाएंगे full HD 1080p 30fps पर बाकी मैंने front camera से भी shots लिये थे जो मैं आपको दिखाऊंगा इस phone में आपको in display flash भी मिलेगी आप देख सकते हैं front camera में जो मुझे काफी बढ़िया लगी तो यह बढ़िया feature है तो मैंने कुछ shots लिये थे front camera से आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया ही है मगर पहली बार मुझे difference लगा mostly Xiaomi के phone में beauty mode on होता है आप काफी गोरे हो जाते हो जो इस phone में मुझे नहीं लगा यह मुझे बढ़िया feature लगा natural photos आई हैं काफी बढ़िया लग रही है बाकि अगर आप कुछ जाना जाते है इस phone के बारे में तो comment box में जरू लिखे मैंने hand on में आपको सब कुछ दिखा दिया है gaming इसके features एंट्रू स्कोर camera तो अगर आप कुछ और जानना जाते हैं तो comment box मे जरूर लिखे वीडियो बढ़िया लगी तो लाइक कीजिए न्यू है चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए इसके unboxing और k20 pro की unboxing जल्दी से जल्दी मेरे चैनल पर आजाएगी तो मिलते हैं